Hello guys, Pokemon dark worship के न्यू एपिसोड में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज आप, मुझे पता है आप टेक्सचर देख के, जो स्क्रीन टेक्सचर देख के आप समझ ही गए हो कि मेरे पास स्नाइवी है और वो मैंने कैसे पकड़ी वो भी आप जानना चाहोगे। तो सबसे पहले एक काम कीजिए, आप वो ही देख के आइए मैंने किस टाइप से स्नाइवी को पकड़ा, फिर आप अपन वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं। ठीक है गाइस, तो जाइए जल्दी से देख के आइए। तो गाइस आपने देखा मैंने इसी तरह अपने स्नाइवी को पकड़ा, लेकिन काफ़ी टाइम बाद मुझे स्नाइवी मिली और मैंने कैसे जैसे करके उसे पकड़ा और उसे थोड़ी बहुत ट्रेनिंग करवाई। तो आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे मुझे 14 लेवल की स्नाइवी हो चुकी है मेरी। और अब अपन एक काम करने वाले हैं, अभी थोड़ा सा काम करेंगे। पहले तो अपन जिम बैटल करने, लेकिन जिम बैटल से पहले वो एक डॉक्टर साहब है, प्रोफेसर जैसे दिखने वाले, जिनको मैंक्यो ने घेरा हुआ था, पहले जाके अपन उनको बचाएंगे। तो फटाफट से चलते हैं उनको बचाने के लिए। आया मैं आया। और आपको एक चीज़ और बताऊंगा भी थोड़ी देर बाद में मैंने क्या करा गेम के अंदर। तो यहाँ पे ये मैंकी डॉक्टर साहब को फंस रखे हैं। तो चलो अपन जल्दी से अपन प्रोफेसर को बचाते हैं। और इनमें से मैं एक मैंकी को ज़रूर पकड़ना चाहूँगा, क्योंकि अब मेरी टीम में एक मैंकी और रहेगा। तो शायद यही है प्रोफेसर जो मुझे शायद पॉकेट टैक्स वगैरह देंगे, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि वो इसी टाउन की बात कर रहे थे डॉक्टर के, इस टाउन में जाओ, इस टाउन में मिलेगा। तो यहाँ पे एक मैंकी आया है जो काफ़ी मुझे अच्छा नहीं लग रहा, कमज़ोर है, तो फिर मैं इसको टपका देता हूँ यहीं पे। तो मैं इस नेवी के साथ ही खेल रहा हूँ। मेरी most favourite grass type Pokemon में से एक है। पहला तो मेरा ग्रास टाइप pokemon में बल्बासोर है, फिर है स्नाइवी, और फायर टाइप में सबका फेवरेट है, सबको पता है। तो कमेंट सेक्शन में बताओ आपका सबसे फेवरेट pokemon कौन सा है फायर टाइप pokemon में से। तो आज का यही सवाल है आपका, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि आपको फायर टाइप pokemon में से कौन सा pokemon आपका फेवरेट है। और जब तक मैं इनको सलटा देता हूँ फटाफट से। ओके, कोई बात नहीं, ठीक है, ये लो। तो यहाँ पे ये कुछ ज़्यादा ही है, कोई बात नहीं, चलो चलो। तो यहाँ पे मैंने एक और को सलटा दिया है, मतलब कि ख़त्म कर दिया है, मतलब हरा दिया है, कुछ भी बोल सकते हो।
तो यहाँ पे एक और आ चुका है। तो अब मैं इस मैंकी को पकड़ने वाला हूँ गाइस, लेकिन एक गलती हो गई मेरे से, अपन पकड़ ही नहीं सकते वो इसलिए कि मैंने जब इस नाइफ को पकड़ा ना तो सारी पोकेबॉल्स मैंने वेस्ट कर दी, तो मैंकी शायद ही अपने पास आए, इसलिए तो मैं थोड़ा सा गड़बड़ हो चुकी है मेरे से। तो मैं काम करता हूँ फटाफट से जल्दी से मैं पोकेबॉल ख़रीद के वापस ही इसी जगह पे मैं मिलता हूँ, ठीक है गाइस। तो गाइस मैं वापस आ चुका हूँ अपने पोकेमोनों को हील करवा के और थोड़ी सी पोकेबॉल ख़रीद के, क्योंकि अपन को मैंकी जो पकड़ना है और मैं अपनी टीम में मैंकी ज़रूर रखूँगा गाइस, क्योंकि काफ़ी अच्छा pokemon है मैंकी और ये काफ़ी अच्छे अच्छे अटैक्स भी सीख सकता है। तो यहाँ पे एक और अटैक और फिर बस फेंट ना हो, ओ बच गया, ठीक है। तो अब अपन मैंकी को पकड़ लेते हैं, ठीक है गाइस फटाफट। ए भाई साहब रुक जा रुक जा भाई साहब, ये तो बहुत ताकतवर है। ओ रुक जाओ, ओ भाई साहब, ये तीनों कितने सारे क्रिटिक, और ओ भाई साहब, और ओ भाई साहब हर अटैक इसका क्रिटिक लग रहा था गाइस। तो अब अपन को उतारना पड़ेगा अपने पहलवान को, जिसका नाम है बड़ा टैपिक। यार मैं नाम चेंज कर दूंगा, इसे पहलवान रख देता हूँ इसका नाम। तो चलो तो इसको हम पकड़ लेते हैं फटाफट से। मैंने दो पोकेबॉल, चलो पहले पोकेबॉल से ही ट्राई कर लेते हैं फटाफट। प्लीज़ आ जाना, एक ही बॉल में आ जाना, टाइम वेस्ट मत कराना मेरा। तो इसने मेरा टाइम वेस्ट नहीं कराया गाइस। तो यहाँ पे मेरे पास आ चुका है मैंकी, तो मैंने इसका नाम नहीं रखूँगा। तो यहाँ पे मैंने सारे मैंकीज़ को हरा दिया और अपन ने एक मैंकी पकड़ लिया है। तो चलो तो पहले तो अपन इसमें से अपन बेरी से ले लेते हैं, मुझे पता है यहाँ पे बेरी ज़रूर मिलती है। और फिर यहाँ से अपन pokemon ओ सॉरी डॉक्टर से बात करते हैं, देखते हैं क्या मिलता है इनसे। तो यही शायद उनका असिस्टेंट है या डॉक्टर है। तो इसने मुझे दिया है gigantamax band. ओ वाह, इससे अपन अपने कोई से भी pokemon को जाइगेंटामैक्स करते हैं गाइस, क्या बात है। यहाँ पे तो अपनी लॉटरी लग गई बचाने का, अच्छा है। अल्लाह ये तो गया काम से। तो चलो यहाँ पे भी तो मुझे कुछ मिला नहीं है खास कर। तो एक मिनट अपन पहले तो चलते हैं फटाफट से अपने पोके सेंटर और अपने pokemon को हील कराते हैं फटाफट से। मैं हील करवा के मिलता हूँ गाइस आपसे 2 मिनट में।
तो गाइस अब मैं एक चीज़ आपको बताने वाला हूँ कि काफ़ी सारे जो इंडियन प्लेयर है Pokemon GBA game जो ये खेल रहे हैं, उनको ये लगता है कि इस pokemon गेम के अंदर पोकेबॉल्स नहीं मिलती है। तो गाइस मैं बता दूं पोकेबॉल्स कैसे मिलती है, वो मैं आपको अभी बता देता हूँ 2 मिनट में। तो यहाँ से जब अपन पोके मार्ट में आते हैं तो ये देखो, ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है, यहीं पे जाने के बाद यहीं से आपको आपकी पोकेबॉल मिल जाएगी। Great ball, Pokeball, repel, super repel, सब कुछ यहीं मिल जाएगा। यानी इस गेम के अंदर पोकेबॉल्स और अलग जो आइटम्स है उनको अलग कर दिया गया है और वो जो नॉर्मल आइटम है उनको अलग कर दिया गया है। और ये नाम चेंजर है, अपने pokemon का, किसी भी pokemon का नाम चेंज करवा सकते हो और मूव डिलीट करवा सकते हो। काफ़ी अच्छे अच्छे यानी फीचर दिए गए इस गेम के अंदर, मुझे ये फीचर काफ़ी अच्छा लगा। तो अब फीचर तो अपन ने जान ही लिया है, तो फटाफट से अपन कर लेते हैं जिम बैटल। अपनी फर्स्ट जिम बैटल होने वाली गाइस। तो मैं फटाफट से जिम के अंदर चला जाता हूँ और यहाँ पे मैंने सबको डिफीट कर दिया था। मैं ये बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे मैंने सब लोगों को डिफीट कर रखा है पहले से ही। तो यहाँ से घूम के ऐसे, एक सेकेंड, यहाँ से घूमो, फिर यहाँ से ऐसे घूमो, यहाँ से ऐसे घूमो, यहाँ से ऐसे रेलगाड़ी की तरह चलते रहो फटाफट से, यहाँ से ऐसे और फिर ऐसे। यहाँ से अपन को मिलता है ये Pokemon जिम लीडर। तो चलो अब इससे जल्दी से बैटल कर लेते हैं। तो मैं जिम बैटल थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड गेम में खेल करेंगे। तो यहाँ पे आ चुका है सबसे फर्स्ट pokemon. तो मैं चलो फर्स्ट पहले तो अपन फटाफट से स्नाइवी से ही अटैक करवाते हैं, क्योंकि स्नाइवी के बाद स्पेशल अटैक है, वो 17 लेवल का है, ये दिक्कत हो गई थोड़ी सी, इसलिए मैं थोड़ा सा मतलब कि एक मिनट, तो अपन थोड़ी सी फास्ट फॉरवर्ड में खेल लेते हैं pokemon चेंज करके। ओके, तो जाइगेंटामैक्स करेगा, मुझे पता था। ओ मैं तो डर गई। तो हम कौन से कम रहने वाले हैं, ये ले। ओ शिट, दोनों, ओ शिट, मुझे अभी ओ ये, और यहाँ पे अपना pokemon डिफीट हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, अपने पास है ना। अब तू नॉर्मल हो जा, अब तेरी बैंड हम बजाएंगे, जा एक ही बार में। <laughs> एक बार और, कितनी बार तो हील करेगा, कितनी बार हील करेगा हैं। तो यहाँ पे इसने स्टार रेविया ने अपने इज्जत बचा ली, मतलब कि हवलूचा, और हवलूचा से थोड़ी दिक्कत हो सकती है अपन को, मुझे पता था हवलूचा से थोड़ी सी। और यहाँ पे फाइनली गाइस मैंने हवलूचा को भी हरा दिया है। अब मैं एक काम करने वाला हूँ गाइस। तो गाइस यहाँ पे पहले मैं अपने मैंकी को उतार देता हूँ, और मैंकी को क्यों उतार रहा हूँ उसका एक रीज़न है, मैं बताता हूँ। देखो एक सेकेंड, यहाँ पे अपने पास पोशंस बिल्कुल नहीं है, ठीक है, 2 पोशंस है, अपन 2 पोशन से स्टारली को पहले ढंग से मतलब कि ओके कोई बात नहीं, हमारे पास ये है ना, तो ये ले, तो पहले रैप अटैक ले।
ठीक है, अब अपन पूशन से अपने स्टार रेविया को करते हैं इवॉल्व, और सॉरी इवॉल्व क्या, सॉरी हील। और यहाँ पे अपना pokemon आ चुका है। अब स्टार रेविया के ऊपर ये सब कुछ, please Staravia, oh shit guys, Staravia मुंह के बल खाती गिर गई। तो गाइस अभी मैं वापस से यहीं पे जिम लीडर के पास मिलता हूँ आपको 2 मिनट में। तो गाइस यहाँ पे मैं वापस आ चुका हूँ और लगभग अब एक pokemon और बचा है इसका। इसके बाद तो मैं अपना फ्लेम चार्ज इस्तेमाल करता हूँ और यहाँ पे मैंने इलेक्ट्राबल्स को भी हरा दिया है। और यहाँ पे हमारा टोगनाइट हो चुका है 20 लेवल का और इसके पास पता नहीं कौन सा अटैक आया है। तो फिर मैं इस अटैक को रखना चाहता हूँ यार गाइस, तो मैं इसको हटा देता हूँ दूसरे वाले को। तो यहाँ पे हमारा मैंकी 12 लेवल का हो चुका है और मैंकी सीख रहा है अटैक, तो मैं सिखाऊंगा बहुत ही अच्छा अटैक, ये हटाऊंगा ये मैं तो। मैंकी को भी ज़्यादा ताकतवर कर लेंगे गाइस, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, येलो फ्लेम चार्ज और तू भी गया काम। ओ शिट यार गाइस, ये थाउलूचा कुछ ज़्यादा ही ताकतवर है इसका, इसीलिए दिक्कत हो जाती है थोड़ी सी। तो गाइस फटाफट से पहले इसको अपन मारते हैं फटाफट से। ओके कोई बात नहीं, आ जाओ। अब देखते हैं अब क्या ये कर पाएगा कुछ ना कुछ। सही सही सही, अरे यार यही तो थोड़ी सी दिक्कत हो गई यहाँ पे। ठीक है, फ्लेम चार्ज इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, एक बार और फ्लेम चार्ज इस्तेमाल। अरे यार ये बहुत हील करता है, मुझे हीलिंग पावर इसकी बहुत बेकार लगती है। चलो, अरे यार शिट गाइस, हम हार चुके हैं बहुत बुरी तरीके से। तो गाइस आज तो मैं इससे लड़के ही जाऊंगा पक्का, ये तो आज तो मैं इसकी बैंड ही बजा के जाऊंगा, कुछ भी हो जाए आज। मैंकी अब तुझे ही जिताना पड़ेगा। देख यहाँ पे इसको जाइगेंटामैक्स चाहिए, मैं करवाऊँ तुमको जाइगेंटामैक्स, मैं वहाँ मिलता हूँ गाइस। तो अब की बार तो मैं बहुत फुल्ली तरीके से लड़ूंगा इसके साथ। ये ले खा खा एक खा चाटा खा मेरे से, ये बात हुई। ठीक है, मार दिया। अब इतना ही भी आराम से तू आ, इसका रैप अटैक करते इसके ऊपर, ये बात। ओके बस कर लिया तूने रैप अटैक। अगर मैं जाइगेंटामैक्स करता हूँ ना गाइस तो थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, इसलिए यहाँ पे जाइगेंटामैक्स करने के लिए मैं अपने आप को सुझाव तो नहीं दूंगा, लेकिन फिर भी चलो एक कोशिश करते हैं। ओके यहाँ पे ए शिट यार, ठीक है कर ले तू कितना चाहिए कर ले, आया मज़ा।
अब देखना गाइस, अब मैं इसकी बैंड बजाने वाला हूँ बहुत बुरी तरीके से। वो कैसे अब पता चलेगा आपको यहाँ पे। और ये मैंने नहीं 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 नहीं, जाइगेंटामैक्स ऐसे नहीं, ऐसे करेंगे जाइगेंटामैक्स। अब एक ही झटके में गया काम से। हे। ओके कोई बात नहीं, कितना ही कोशिश कर ले तू, हम जीतेंगे अब की बार। बड़ा आया मेरे से लड़ने वाला, एक एक अटैक और ये गया। तो गाइस फाइनली मैंने इस जिम लीडर को हरा दिया और अब ये मेरे से कुछ भी नहीं करेगा, मतलब कि समझो यार। तो यहाँ पे इसने मुझे जी पावर मूव दिया है, कोई जी मूव अपन यूज़ करेंगे कभी ना कभी। कौन से pokemon पे यूज़ होता है ये नहीं पता बस मेरे को। तो जल्दी से अपन करेंगे पक्का, लेकिन पहले अपन यहाँ से जल्दी से बाहर निकलते हैं और अपने pokemon को हील करवाते हैं। मैं हील करवा के मिलता हूँ गाइस आपको। तो मैं यहाँ पे हील करवाने जा ही रहा था, तो यहाँ पे हमारे टोनी भाई साहब मिल चुके हैं, जो ये पता नहीं क्या क्या बोले जा रहे हैं मेरे से। ठीक है ओके, तो क्या तुम ओके, ये मुझे कुछ भी नहीं दे रहा। मुझे लगता है अपन को शायद डॉक्टर के पास वापस जाना पड़ेगा, लेकिन देखते हैं वापस क्या होता है। पहले अपन हील करवा लेते हैं अपने pokemon को। तो गाइस आज के एपिसोड में क्या क्या हुआ वो तो आपने देख लिया है, और पिछले जो मेरे एपिसोड देखना है वो आप मेरे चैनल पे जाके आराम से देख सकते हैं। तो आज का एपिसोड कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और आपका फायर टाइप pokemon में सबसे फेवरेट pokemon कौन सा है फायर टाइप में से, वो ज़रूर बताना गाइस। तो आज के एपिसोड के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं किसी और नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए bye bye guys, take care.